हेलो बच्चों, अब तक हमने पढ़ा था कि किस तरह से राम शंबूक को है उसकी जाति, उसकी वर्ण व्यवस्था पर कटाक्ष करते हैं। और अब शंबूक राम को उत्तर देता है, सभी पृथ्वी पुत्र हैं तब जन्म से क्यों भेद माना जाए, जन्मजात समानता के तथ्य तथ्य पर क्यों खेद माना जाए। जन्मना जायते शूद्र है क्या नहीं सबके लिए यह सत्य, और संस्कारात ही द्विज उच्चते की घोषणा का क्यों न हो सातत्य। जड़ समाज मनुष्य की रचना नहीं है, गति रहित जीवन कभी अपना नहीं है। तो शंबूक यहाँ पर कहता है, पहले हम इसके शब्दार्थ करेंगे बच्चों, और शब्दार्थ में है पहले खेद, पछतावा, ग्लानि। जन्मना जायते शूद्र, जन्म से सभी शूद्र हैं, संस्कारात संस्कारों से, द्विज ब्राह्मण, उच्चते उच्चारण करना, उच्च पद धारण करना, सातत्य स्थायित्व निरंतरता, जड़ अचेतन। तो यहाँ है वो वर्ण व्यवस्था की कठोर एवं जटिलता को लेकर राम और शंबूक के मध्य वार्तालाप होता है। उसमें शंबूक जन्म व्यवस्था से वर्ण व्यवस्था को जोड़ते हुए मनु द्वारा कहे गए वाक्यों को दोहराता है। और कवि जगदीश गुप्त पौराणिक कथा के माध्यम से वर्तमान में प्रासंगिक वर्ण व्यवस्था की जटिलता एवं समाज में व्याप्त सच को प्रस्तुत करते हैं। तो राम के द्वारा ये ये कहा जाना कि तपस्या जैसे कर्म शूद्रों के लिए नहीं है कि प्रत्युत्तर में शंभूक कहता है कि वेदों में वो मनु ने भी कहा है कि सभी पृथ्वी पुत्र हैं, कि सभी पृथ्वी पुत्र हैं तब जन्म से क्यों भेद माना जाए, कि सभी पृथ्वी पुत्र हैं जन्म से, अर्थात जिसने भी इस पृथ्वी पर जन्म लिया है वह सर्वप्रथम पृथ्वी पुत्र है, फिर आपस में भेदभाव क्यों माना मानना चाहिए या माना जाए। जन्मजात समानता के तथ्य पर क्यों खेद माना जाए। जन्मजात समानता अर्थात जन्म से सभी एक हैं, उसमें खेद या ग्लानि का भाव क्यों रहे। आगे फिर कहता है शंबूक, जन्मना जायते शूद्र है। मनु ने भी अपनी संहिता में स्पष्ट किया है कि जन्म से तो सभी शूद्र होते हैं, अर्थात सभी एक बराबर हैं और सभी श्रमिक है, कार्य करने हेतु हैं। क्या नहीं सबके लिए यह सत्य। फिर एक शुद्ध तपस्या तो सभी एक हैं या सत, तो क्या कार्य करने हेतु हैं, तो क्या यह बात सबके लिए सत्य नहीं है। और संस्कारात ही द्विज उच्चते उच्यते की घोषणा क्यों न हो सातत्य।
और यह भी कहा गया है कि संस्कार ही अर्थात कर्मों से ही द्विज उच्चारण अथवा वेदोपाठ कर सकता है, या सभी मनुष्य अपने अपने कर्म द्वारा ही ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र माने जाएंगे, फिर एक शूद्र तपस्या क्यों नहीं कर सकता है। और शंभू का यही कहना है कि जब कर्म द्वारा ही वर्ण बनते हों तो मेरा ब्राह्मण कर्म अर्थात तप करना मेरे लिए गलत व पाप क्यों माना जाए। जो घोषणा वेदों व मनु द्वारा की गई है कि कर्म ही गति है, कर्मों से ही मनुष्य का वर्ण परिवर्तित हुआ है, तो फिर क्यों नहीं यह घोषणा स्थायित्व के साथ निरंतर बहती या चलती रहे। आगे फिर वो कहता है, जड़ समाज मनुष्य की रचना नहीं है, गति रहित जीवन कभी अपना नहीं है। कि जड़ समाज अर्थात अपने जटिल एवं रूढ़ बंधनों में जकड़ा रहने वाला मनुष्य के लिए श्रेष्ठ कर्म नहीं है। जीवन निरंतर चलने और आगे बढ़ने का भाव है। गति रहित जीवन कभी मनुष्य के लिए नहीं बना। मनुष्य ही स्वाभाविक, मनुष्य की स्वाभाविक प्रवृत्ति है कि वह निरंतर नित नई मंजिलों की ओर बढ़ता रहे। समाज के किसी भी नियम की जटिलता उसे बांध न सके। वह नित्य नए कीर्तिमान गढ़ता हुआ आगे, आगे बढ़े, क्योंकि रुका हुआ पानी भी सड़ान मारने लगता है और बहता हुआ नीर हमेशा स्वच्छ एवं शुद्ध रहता है। आगे है इसमें तो हम भाषा सरल और सीधी सी है। आगे हम फिर चलते हैं। तब राम उत्तर देते हैं अब, और राम कहते हैं कि विधि विहित निज कर्म पथ का त्याग, क्या जड़ता नहीं है कर्म सीमा भंग, क्या नृप नृप दृष्टि में गढ़ता नहीं है, तप नहीं है शूद्र का कर्तव्य, फिर से सोच लो शंभूक उसे सेवा कर्म ही भव्य, क्यों उसमें करे वह चूक। भाग्य द्वारा विधि विहित है का मतलब भाग्य द्वारा, विधि द्वारा बनाया गया। जड़ता, अचेतनता, नृप दृष्टि राजा की नज़रों में, भव्य सुशोभित, चूक, गलती। तो यहाँ पर अब शंभू को संबोधित करते हुए राम कहते हैं, शंभू का कहना कि वर्ण व्यवस्था में जटिलता या ठहराव मनुष्य की गति के लिए सही नहीं है। जड़ समाज प्रगति कर प्रगति नहीं कर सकता है। उत्तर में राम कहते हैं कि विधि द्वारा बनाए गए मार्ग का त्याग करना क्या जड़ता नहीं है? विधि विहित निज कर्म पथ का त्याग क्या जड़ता नहीं है? अर्थात विधाता ने जो नियम बनाए हैं सृष्टि द्वारा उसे भंग करना भी जड़ता की श्रेणी में ही आता है। और अगर अपने कर्मों की सीमा का उल्लंघन किया जाए तो फिर क्या वह राजा की दृष्टि में चुभेगा नहीं? कर्म सीमा भंग क्या नृप दृष्टि में गढ़ता नहीं है? तप नहीं है शूद्र का कर्तव्य।
राज्य की सभी गतिविधियों का ध्यान राजा को रखना पड़ता है और यदि कोई राज्य राज्य भी, राज्य की सभी व्यवस्था को अपने कर्म से भंग करे तो राजा उसे दंड ही देगा, क्योंकि तप करना व्यवस्था करना किसी शूद्र का कर्म नहीं है। सेवा कर्म ही उसके लिए शोभनीय कर्तव्य है। फिर से विचार कर लो शंभूक, फिर से सोच लो शंभूक, उसे सेवा कर्म ही भव्य क्यों उसमें करे वह चूक। जिसने, जिसके लिए जन, जिन कर्मों को रचा गया है उसमें उसे चूक या गलती नहीं करनी चाहिए। तब शंभू कहता है, तप की जिस पर सृष्टि का आधार हो, तप की जिससे चल रहा संसार हो, तप की जिससे त्रिवे, त्रिदेवों को बल मिले, तप की जिससे मनुष्य को संबल मिले। संबल मतलब सहारा, मनुष्य मतलब मनुष्य। तो राम के इस प्रकार कहने पर शंभू कहता है कि तप पर सारी सृष्टि टिकी हुई है, तप पर ही सारा संसार चल रहा है, तप ही ऐसा कर्म है जिससे त्रिदेव अर्थात ब्रह्मा विष्णु महेश को शक्ति प्राप्त होती है, अर्थात संसार के इन तीनों नियामकों को तप करने पर ही बल मिलता है। तप ही सत्कर्म है जिससे मनुष्य को संबल अर्थात आधार या सहारा मिलता है। किसी भी व्यक्ति को सत्कर्म करने से कैसे रोका जा सकता है, क्योंकि तत् तप है वो सत्कर्म है और उससे किसी को नुकसान नहीं पहुंचता है। तो यहाँ पर शंबूक ने तप का महत्व या तप की महत्ता को स्थापित किया है। भाषा सरल है, संस्कृत शब्दों का प्रयोग हुआ है। आगे है फिर फिर शंभू कहता है, मैं तुम्ही से पूछता हूँ राम, वही तप दुष्कर्म कैसे हो गया, वही कृत्य धर्म कैसे हो गया, वही तप अपराध कैसे हो गया, राजदंड अबाध कैसे हो गया, सर्वभूत हिते रत है व्रत क्या हुआ, क्या न फिर उसने तुम्हारा मन छुआ। राम तुम क्षत्रिय कहाते ब्रह्म हो, कह सको तो विश्वव्यापी सच कहो, वर्ग हित या वर्ण हित के ध्यान से जब तुम्हारा चित्त परिचालित न हो। अब यहाँ शंभू का आगे फिर राम को लताड़ते हुए कहता है, और शब्दार्थ देख लो बच्चों, दुष्कर्म बुरा कार्य, कृत्य काम या कर्म, अधर्म धर्म के विरुद्ध, अबाध बिना किसी बाधा के, सर्वभूत हिते रत है सबके हित में रत रहना ही कर्म है, परिचा परिचालित चलाया गया। तो यहाँ शंभू कहता है, राम से प्रश्न कर रहे हैं और तप करने के अपने लिए अधर्म कैसे हो सकता है, इसकी व्याख्या करता है और तप का मह, महत्ता स्थापित करता है। तो शंभुक वही प्रश्न राम से करता है कि तुमसे पूछता हूँ कि तप करना कैसे गलत हुआ, मैं तुम्ही से पूछता हूँ राम, वही तप दुष्कर्म कैसे हो गया, क्योंकि तप पूजा साधना अर्चना सभी प्रभु प्रभु भक्ति के अंग है। वही कृत्य अधर्म कैसे हो गया, वही तप अपराध कैसे हो गया, राजदंड अबाध कैसे हो गया। तो वो कहता है तप तो है वो प्रभु की साधना पूजा अर्चना सभी प्रभु के ही अंग है ये तप, फिर मेरे तप करने से तुम क्रोधित क्यों हो, फिर मेरा किया कर्म अधर्म क्यों माना जा रहा है, मेरे तप करने को अपराध मानना कहाँ तक सही है, तुमने मुझे राजदंड दिया, ये राजदंड बिना किसी अपराध के बिना सोचे समझे कैसे हो गया।
सर्वभूत हिते रत है, व्रत क्या हुआ? क्या न फिर उस, उसने तुम्हारा मन छुआ? तुम्हारा राजधर्म तो यह कहता है कि ना, कहता है ना कि सभी के हित में प्रयुक्त कार्य ही धर्म है। उस व्रत का क्या हुआ? मुझे दंड देते हुए क्या तुम्हें उस व्रत की याद नहीं आई? क्या तुम्हारा मन एक बार भी विचलित नहीं हुआ कि तुम, कि तप करने पर तुम कैसे किसी को दंड दे सकते हो? क्या न फिर उससे, उसने तुम्हारा मन छुआ? राम तुम क्षत्रिय कहाते ब्रह्म हो, कह सको तो विश्वव्यापी सच कहो। शंभू आगे कहता कि राम तुम एक क्षत्रिय हो, पूरे ब्रह्मांड के ब्रह्म कहलाते हो, इस संसार को चलाने वाले हो। अगर तुम सच कह सकते हो तो विश्व में व्याप्त उस सत्य को सबके सामने कहो। कह सको तो विश्व व्यापी सच कहो। वर्ण, वर्ग हित या वर्ण हित के ध्यान से जब तुम्हारा चित्त परिचालित न हो। वर्ग हित और वर्ण हित की बात को अपने ध्यान में न लाकर एवं दूसरों द्वारा तुम्हारे मन को न चलाया गया हो, उस अवस्था में तुम्हारे लिए तप करना किस श्रेणी में आता है वह बताओ। यहाँ पर शंभुक जान, जानता है कि राम को किसी ने भेजा है। उसके मन में वर्ण हित और वर्ग हित की बातों को भरकर अन्यथा राम ब्रह्म स्वरूप है, अच्छे बुरे की पहचान है, धर्म अधर्म को समझते हैं। इन सब बातों से ऊपर उठकर निर्णय करे कि सत्य और असत्य, धर्म और अधर्म, पाप और पुण्य क्या है। यहाँ धर्म और अधर्म और तप के महत्व पर प्रकाश डाला गया है बच्चों। पूजा के लिए सर्वभूत हिते रत है का पालन सर्वथा अनिवार्य को स्पष्ट किया गया है और शंभूक द्वारा किए गए प्रश्नों से उसकी बुद्धिमत्ता का पता चलता है। राजधर्म की सभी बातों का समुचित ज्ञान है। आगे हम कल करेंगे। अब राम कहेंगे तो हम वो हम कल पढ़ेंगे। राम क्या कहते हैं शंभूक से। धन्यवाद बच्चों।